हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका the traders compass के एक और एनालिसिस वीडियो में। तो अब बात करते हैं कल के मार्केट की कि कल मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है और हमारा क्या प्लान होने वाला है और किस तरीके से हम मार्केट को प्ले कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारे इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पर ड्रॉ कर रखे हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट लेकर इन पर प्ले कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने bank Nifty one hour time frame का चार्ट ओपन कर रखा है। बात करते हैं कि बैंक निफ्टी किस तरीके से यहाँ पर बिहेव कर रहा है। अब आप लोगों को एक ट्रेन लाइन यहाँ से नज़र आ रही होगी, ये मैंने यहाँ से एक ट्रेन लाइन ड्रॉ कर रखी है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए बैंक निफ्टी यहाँ पर गैप अप ओपन होता है, फिर ऊपर जाता है और यहाँ पर अपना रेजिस्टेंस लेता है, यहाँ से फिर नीचे आता है, फिर इस पर ही रेजिस्टेंस लेता है और फिर यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस लेता हुआ ये नज़र आएगा। तो आप लोग अब ध्यान से देखिए, जो बैंक निफ्टी है वो लगातार अपने प्रीवियस हाई की रिस्पेक्ट कर रहा है, क्योंकि जो बैंक निफ्टी का पहला हाई था वो यहाँ पर था, उसके बाद जो बैंक निफ्टी का दूसरा हाई है यहाँ पर आप लोग देखिए ये यहाँ पर है। तो बैंक निफ्टी ने जो अपना दूसरा हाई बनाया है वो पहले हाई के नीचे है और जो तीसरा हाई है वो दूसरे हाई के नीचे है। तो लगातार बैंक निफ्टी अपने प्रीवियस हाई की रिस्पेक्ट कर रहा है और एक डाउनसाइड मोमेंटम यहाँ से आ सकता है। आप लोग देख सकते हैं अगर बैंक निफ्टी अपने डाउन ट्रेंड को इसी तरीके से यहाँ पर बरकरार रखता है तो यहाँ से मार्केट हो सकता है एक डाउन ट्रेंड यहाँ पर आ सकता है। लेकिन अब आप दूसरी तरफ देखिए, हो सकता है कि बैंक निफ्टी इस तरीके से यहाँ से इस तरीके से गया और फिर से नीचे आया, फिर रेजिस्टेंस लिया और फिर यहाँ पर आके यहाँ पर फिर रेजिस्टेंस लिया। तो आप लोग देख सकते हैं ये यहाँ पर inverted head and shoulder chart pattern का फॉर्मेशन यहाँ पर हो सकता है। मैं इसे सही से बना लेता हूँ। इस तरीके से यहाँ पर इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन हो सकता है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ से अगर बैंक निफ्टी कल गैप अप ओपन होता है या फ्लैट ओपन होता है और इसका ब्रेकआउट आता है, ये जो ट्रेन लाइन आपको दिख रही है, अगर इसका ब्रेकआउट कल हमें मिलता है तो जो हमारे टारगेट्स होंगे, देखिए एक तो हमारा टारगेट, पहला टारगेट जो होगा वो यहाँ पर होगा जो all time high bank Nifty का है। और उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर मेज़र करें जो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का टारगेट होता है, तो उसके बाद जो हमारा टारगेट होगा वो हमें यहाँ तक मिल सकता है। आप लोग देख सकते हैं अगर हम ये हेड एंड शोल्डर का टारगेट यहाँ से मेजर करें, ये जो टारगेट है तो हमारा टारगेट यहाँ पर हमें नज़र आएगा। आप लोग देख सकते हैं अड़तालीस हज़ार नौ सौ चौवन के करीब हमारा टारगेट यहाँ पर नज़र आएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से प्ले करना होगा, क्वांटिटी आपको थोड़ा कम रखनी होगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ा ट्रैप भी हो सकते हैं। क्योंकि आप लोग देखिए अगर आप लोग यहाँ से ट्रेड लेते हैं तो अगर बैंक निफ्टी यहाँ कहीं भी ओपन होता है उसके बाद ब्रेकआउट देगा तो फर्स्ट हमारा टारगेट ये होगा, उसके बाद हम लोग छोटे छोटे टारगेट करके अपना मेजर टारगेट जो हमारा head and shoulder chart pattern का टारगेट है वहाँ तक जा सकते हैं। अगर बैंक निफ्टी की फ्लैट ओपनिंग होती है तो हम लोग वेट करेंगे यहाँ तक, पहले बैंक निफ्टी को जाने देंगे। हो सकता है कि बैंक निफ्टी यहाँ पर रेजिस्टेंस ले फिर से अपनी ट्रेन लाइन पर और फिर से यहाँ से नीचे आए और अपना डाउन ट्रेंड कंटिन्यू करे। तो यहाँ पर आपको पूरी तरीके से ध्यान रखने की ज़रूरत है और यहाँ पर थोड़ा वेट करना होगा आप लोगों को, क्योंकि अगर यहाँ से थोड़ा कंसोलिडेशन आता है और उसके बाद ब्रेकआउट आता है तो हो सकता है हमें एक अच्छा टारगेट यहाँ से मिले और अच्छी रैली देखने को मिले। और बात करते हैं अगर BankNifty यहाँ पर गैप डाउन ओपन होता है, यहाँ कहीं ओपन होता है या फिर यहाँ कहीं ओपन होता है, तो आप अपने हिसाब से इन लेवल पर यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। लेवल्स मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर रखे हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।